वेल्कम अगेन विद्ध्यार्थी मित्रो कक्षा 11 बायलो जी के चेप्टर नमबर 5 पुस्प रचना आकारिकी में बीजणनन न्यास के बारे में आज हम चर्चा करेंगे इससे पहले आप लोगों को मैंने पुस्प रचना पुस्प के अव्यव पुस्प के भागों और प्रकारों के बारे में बताया अभी यहां बीजणननन्यास मतलब बीजणन का विन्यास बीजणन में बीजणन के लगने का क्रम सौरी अंडासे में बीजणन के लगने के क्रम को बीजणननन्यास कहते हैं यह अ सबसे पहला सीमांत मतलब अंडासे में बीज एक सीमा से दूसरी सीमा तक लगे हों सीवन के कतार में बस्ते हों जैसे मटर की फली मटर की फली आप लोगों ने देखी होगी मटर की फली में बीज एक लाइन में एक हरोड में लगे रहते हैं उधारन लेग्युमिनेशी को लि नेक्स्ट है भिक्ती है यानि भिक्ती में दीवाल के अंदर बीजान अंडा से के परिदी भाग में लगे रहते हैं तदा अंडा से एक कोष्टी होता है परंत कुछ पादपों में आभासी पट बन जाने के करण दू कोष्टी बन जाता है उधारन किरुशी फेरी खुल और आरजिमोन यहां देखिए यह चित्र बने हुए सीमांत का यह मटर की फली का चित्र है सारे के सारी मटर की फली में बीज एक किरामी पर लगे रहते हैं दूसरा इस्तंभी बताया था मैंने भी इस्तंभ मतलब बीज में सेंटर में इस्तंभ के अंदर यहां बीज लगे हु जब बिजांड केंद्रिय कक्ष में होते हैं एवं पुटिय नहीं होते डायन्थस और प्रिम्रोज मतलब बीज में सेंटर में लगे रहते हैं कोई साहरा नहीं होता कोई आधार नहीं होता कोई भाग नहीं होते इसके सेंटर में मद्द में लगे रहते हैं एक बीज यहां पर आधार भाग में लगा हुआ है इसलिए इसे आधार ही कहते हैं नेक्स्ट बात करें फलों की तो fruit in biology हिंदी में फल पुस्पी पादपों में निशेचन के बाद अंडा से से फल बिक्सित होता है जब अंडा से से फल बिक्सित होता है तो इसे सत्य फिल कहते हैं मात्र अंडा से से बने तो सत्य फल और जब फल अंडा से के अलावा पुस्प के अंड किसी भाग से बने तो असत्य फल आम मटर टमाटर वगएर सब यह सत्य फल है जो केवल अंडा से में सही बन रहे चित्र बना दीता हूं यह इप्पल स्तरे का होता है और एप्पल में यह पर पुस पासन है यह पूरा नहींे बदलता है पुछ पासन इसलिए एपरमें ये असत्य फल क्यालाता है terrace fruit के sipi बिना निसेशन के सीधे फल्म में बदल जाता है निसेशन हindi होता तबी इसे अस इननेसैक फल कहते हैं इसके तेफिनेसने बिनानेसेशन के फल बन जाए इनमें बीजन पस्त होते हैं अंडा से की विक्ती से फल विक्ती बन जाती है और फल विक्ती तीन प्रकार की होती है वाय फल विक्ती मद्य फल विक्ती और अंता फल विक्ती वाय फल विक्ती मतलब जैसे कि मैं मैंगो का चित्र ब एक गुठली पाई जाती है जहां पर बीज होता है इसके चारों तरफ एक और आपनों ये वहे इस्तर हो गया ये मध्य फल बिक्ती और ये अंतह फल बिक्ती इस परकार से तीन फल बिक्ती होती है बेर आम आदी में यहां पर पतला मुटा चर्मिल छिलका बनाती है वाय फल बिक्ती गूदेदार रसदार मध्य फल बिक्ती आम और खजूर में देखा होगा और कुछ पादबों में नारियल में मध्य फल बिक्ती रेसेदार होती है और अंतह फल बिक्ती कठोर होती है नारियल के अंदर जो गरी पायाती उसकी चारतर रवे कड़क आबरान पायाता है वो अंतह फल बिक्ती है मध्य फल बिक्ती इसकी रेसेदार जो बाहर नारियल कच्चा नारियल काटते है उपर से साफ करना पड़ता है वो मध्य फल बिक्ती कुछ फलों में गठोर होती जैसे नारियल जब कुछ फवद्वन में पतली जिल्ली समान होती है जैसे नीबू में और संत्रा में तो ये तीन प्रगार की फल्विक्ति यां पर आई होती है इसके बाद में बीज, बीज क्या है? बीजांड जब निशेचन होता है, निशेचन के बाद जो बीजांड होता है, बीजांड बीज में बदल जाता है बीज में तीन भाग होते हैं, एक बीजावरन जो बाहरी आवरन है, जो यहां पर मैं दिखा रहा हूँ रेड कलर से, बीजावरन में दो होते हैं, टेस्टा और टेगमन, बाहरी आवरन और अन्तावरन, दो होते हैं, बाहरी आवरन, अन्तावरन, टेस्टा और टेगमन, टेस टेगमर पतला पादर्शी होता है बागी के भाग को भूण कहते हैं और ये भूण बीच में भूण मूल और भूण आगर में परवर्तित हो जाता है बूण मूलांकुर प्रांकुर में बदल जाता है जिसमें दो भाग होते हैं बूण मूल और भूण आगर बूण पोस बूण को पोशन देता है और बीच पत्र बोया संचे करते हैं अगर भूण पोस बीच पत्र में समाया हो तो भूण पोसी बीच और अगर मुक्त हो तो भूण पोसी बीच ये देखो बीच की रचना है घर पर आप लोग चने को विगोकर उसको छिलके को उतार कर देख सकते हैं तो उसका आवण तुमको अलग दिखाई देगा और टेगमन जो मैंने भी बताया, वो दो आवरण होते हैं, मोटा और एक पतला, दूसरा, नाबिका, नाबिका मतलब सेंटर का भाग, बीज के सिरे पर एक चिन्न की तर रजना दिखाई देती है, जिसे नाबिक कहते हैं, नाबिक बीज को फल से जोड़े रखती है, जरायू द् मटर की फली को अबने शाफ करते हैं, उसके साथ जुड़ा रहता है, अलग नहीं होता, उसे हटाना पड़ता है, जिस रचना से ऋजोड़ा रहता है, उसे नाबिका कहते हैं, बीज अट द्वार, नाबिका के उपर, जो बीज में अंदर छिद्र होता है, वो नाबिका के उपर शिद्र नुमा रचना को बीजान द्वार कहते हैं बीज पत्र बीज आवण को हटाने पर दूज पत्री बीजों में जो गुदेदार बीज पत्र पायाते हैं जिनमें भोजन का संचे होता है ब्रूण दोनों बीज पत्रों के बीज ब्रूण इस्तित होते हैं दोनों बीज पत्रों के बीज नहीं बीज ये गलत लिखा है ब्रूण इस्तित होता है ब्रूण में बूणी अक्ष के उपरी पत्तिनम रचना को प्रांकुर कहते हैं तदा बूणी अक्ष के निचली रचन में दिखाया है आप लोगों को यह पर यह am वुनागर और भुनुमूल ये प्रारोभ बनाएगा, ये मूल तंत्र बनाएगा भुनपोस दुबिजपत्री बीजों में भुनपोस पत्ला और अनपस्तित होता है, यह निसमार जाता बीजपत्रों के अदर, इसलिए उसे भुनपोसी बीज़ कहते हैं मत्रचना सेम बगरे में अगर मक्के के बीज की बात करें तो मक्के की बीज में यहां पर यह वाया आवरण है इसे तुस कहते हैं बीज में यह एंडोस्पर्म होता है इस्टार्च का बना होता है यह अनुप्रस्त रचना है यहां पर यह पूरा प्रदेश भूण प्रदेश है यह जो पूरा प्रदेश है इसमें भूण पाए जाता है यहां पर भूण होगा यहां यह बूण आगर बूण आगर चोल बूण के उपर होता है बूण आगर चोल और यह बूण मूल चोल इस तरह से इसकी मक्य की बीज की रचना है अगर बीजावरण के अंदर बीजावरण में कौनकों से भाग होते हैं की बात करें तो बीजावरण बीज के आवरण को बीजावरण कहते हैं बाहरी इस तरह टेस्ट और अंदर टेगमन वीवेन बताया इसमें सते होती है Allurone layer BrewPad cái 4 उर उपस्थित परत को Allurone layer कहते है यह दो यह Allurone layer है यह protein परत Allurone protein की बनी Allurone दूसरा बहुत है भूणडबोस का जो मैं नहीं बताया है उसमें भूणडबोस में inars के रूप में भूणडबोस ऐता है बीज का अधिकांस भाग भूंड पोस होता है या इस्थूली होता है और बोजन संचे करता है भूंड की बात करें तो भूंड प्रतेस अलगी होता है भूंड पोस के नीचे खांच में भूंड इस्तित होता है बूर्ण के उपरी भाग को मुलांकुर प्रांकुर कहते हैं और नीचे के भाग को मुलांकुर कहते हैं बूर्ण के निचेले भाग को मुलांकुर दो भाग होते हैं मुलांकुर विकास करता है उधारन मक्का बाजरा गेहूं इत्यादी पुस्प सुत्र लिखने के नियम पुस्प के सदस्यों की संख्या के सदस्य की प्रतेक चिन द्वारा लिखते हैं यानि कि हम पुस्प लें और पुस्प के अंदर उसे सुत्र की रूप में बनाएं शौट में तो सदस्य असंख्यों तो उसे अनंत कहते हैं अनंत यानि इनिफिनिट इस तरह से अगर मालोग पुंग के सर अनंत हैं तो ऐसे चिनन लगा जाँगे जैसे यहां पा दिखा देते हैं अगर पुस्प तृज्या समिती है तो ये चिन्द बनाएंगे एक ब्यास सिमिती में इस तरह का चिन्द मनाएंगे सह पत्र अगर पुस्प सह पत्री है तो बी आर लिखेंगे अगर कैलेक्स यानि के दल पत्र को डिनोट करना है तो के से अगर के चार है पांच है तो इस तरह से के फाइव और स्विखते तो यसे अगर के अनन्त हैं तो इन्फिनिट का चिन्द लगा देंगे के अनन्त हो जाएगा इसी तरह कोरोला में सी फाइव यानि अगर कोरोला पांच है तो इसे लिख देंगे और अगर अनन्त हैं तो इनके अंदर भी हम के इन्फिनिट लिख देंगे नहीं हैं तो 0 कर देंगे परिदल यानि कि कलेक्स और करोला दोनों सेयुक्त रूप से हो तो अब इसे हम P लिखते हैं परियंथ के रूप में पुमंग को हम एंड्रो एसी हम एसे लिखते हैं अगर A बिलकुल नहीं है तो A 0 अगर A 5 है तो 5 10 है तो 10 और अगर उपर अंडाय कर दें मतलब अधस्त और G 0 कर दें मतलब कि पुस्प में गायनेशियम नहीं है अगर पुस्प नर है तो उसको इस चिन्न से दिखाते हैं और अगर पुस्प मादा है तो इस तरह के चिन्न से दिखाते हैं अगर वो वेलिंग यह नर मादा दोनों है तो दोन क्षेंस के चक्र सबस्द को समझाएंगे!!!! यह मैं यह एक सुत्र लिखके दिखाता हूँ यह सुत्र तुम लोगों को पुश्फ सुत्र की रूप में दिखाई देगा और को समझाएगा जैसे यहां पर मैं लिखुँं के इस तरह का चितर बना दिया तो क्षप प्लू icon के ऊहीं समर्च140 आपालँ अगर पुर्श्प इन यानि दो प्लस चार दो चक्र में और जी दो उर्धवस्त यह सरसों का पुस्प सूत्र है इस तरह ऐसे किसी भी पुस्प को एक सूत्र द्वारा पूरी रचना को अध्यन कर सकते हैं अब इसके बाद में आप लोगों को मैं कुलों के बारे में समझाऊंगा प्रत्य कुल के इस्थान, आवास, रचना, आधी के बारे में बताऊंगा अगरे लेक्चर में थेंक यू